हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Market Gyan में। आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Yes bank के बारे में। तो यहाँ पर मैं आपको एक रिपोर्ट दिखाने वाला हूँ। उस रिपोर्ट में जो है वो अगले हफ्ते के बारे में बताया गया है और कैसे अगले हफ्ते से Yes bank में एक बड़ी तेजी के जो यहाँ पर संकेत बन रहे हैं वो इस रिपोर्ट में डिस्कस किया गया है। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो, फ्राइडे के दिन जो वीकली क्लोजिंग हुई Yes bank की वो हुई नेगेटिव, चौबीस रुपए इकतालीस पैसे पर शेयर की क्लोजिंग हुई। चौबीस रुपए पिचासी पैसे पर आपको यहाँ पर जो इसका हाई था वो देखने को मिला। और पिछला जो हफ्ता है वो इसके लिए बिल्कुल नॉर्मल जैसा सिनेरियो रहा है, यानी कि एक तो नेगेटिव रिटर्न्स हैं और कोई बहुत ज़्यादा यहाँ पर मोमेंटम अपसाइड में देखने को नहीं मिला। आ, अगर आप यहाँ पर देखते हो तो एक महीने की भी हालत ऐसी ही है, छः महीने में भी परफॉर्मेंस ऐसा ही है, वाईटीडी भी उतने अच्छे खासे रिटर्न्स नहीं है, लेकिन हाँ एक साल में आपको जरूर चवालीस परसेंट के रिटर्न्स नजर आ रहे हैं। यानी कि यहाँ पर शॉर्ट टर्म का माहौल बिल्कुल खराब हो चुका है Yes bank का। और जब भी इसमें कोई मोमेंटम बनता है तो कोई ना कोई ऐसी न्यूज़ या फिर कोई ना कोई ब्रोकरेज हाउसेस सामने आते हैं जो कि फिर से Yes bank को उसी लेवल पर ले आते हैं। और इतनी जल्दी Yes bank रिएक्ट क्यों कर जाता है? क्योंकि इसमें रिटेल इन्वेस्टर्स बहुत ज़्यादा हैं। जिस रिपोर्ट की मैं बात कर रहा था उस पर मैं आपको लेकर आ गया हूं। अगले हफ्ते भौकाली बनेगा इस प्राइवेट बैंक का शेयर, पैसा लगाने पर नहीं होगा नुकसान। देखो यहां पर ये 24 अगस्त की रिपोर्ट है और इसमें अगर आप यहां पर देखते हो तो Yes bank के बारे में प्रॉपर इंफॉर्मेशन दी है। बीएसई में 23 अगस्त को अगर आप देखते हो तो यहां पर जो शेयर है तो फ्राइडे के दिन गिरावट के साथ ही क्लोजिंग हुई है। अब यहां पर क्या कुछ चीजें हैं एक एक करके जानते हैं। शेयरों में निवेश करने वालों के लिए बेहतरीन न्यूज है। प्राइवेट सेक्टर का Yes bank का शेयर 26 अगस्त से शुरू होने वाले स्टॉक मार्केट के कारोबारी सप्ताह में भौकाली बन सकता है। इस प्राइवेट बैंक के शेयर में पैसा लगाने पर निवेशकों को फायदा होने की पूरी संभावना बनती हुई नजर आ रही है। निवेशकों को बेहतरीन रिटर्न्स मिलने की वजह यह है कि rating agency CRISIL Yes bank की रेटिंग में सुधार कर चुका है। संभावना यह जाहिर करी जा रही है कि क्रिसिल की ओर से Yes bank की रेटिंग में सुधार के बाद इसे शेयर होल्डर को फायदा होगा ही, लेकिन इसके शेयर में जो खुदरा निवेश पैसा लगाएंगे उन्हें भी आने वाले समय में बेहतरीन रिटर्न्स मिल सकता है। तो देखो, सबसे पहले तो यहाँ पर जो क्रिसिल की रिपोर्ट निकल कर आई है उसको यहाँ पर बेस बनाया गया है।
और जैसा कि मैंने आपको बताया ही था कि मूडीज, क्रिसिल, ये रेटिंग एजेंसीज आपको पूरी तरीके से पॉजिटिव नजर आ रही हैं Yes bank पर। इसका फायदा आने वाले टाइम में तो Yes bank को मिलेगा ही मिलेगा। और यहाँ से चाहे फिर वो डोमेस्टिक ब्रोकरेज हाउसेस कितना भी ट्राई कर लें इसको 19 पे, 16 पे, 13 पे ले जाने के लिए, मेरे ख्याल से अगर ऐसी न्यूज़ आती रहेंगी तो फिर ये इस पर्टिकुलर लेवल पर नहीं जाने वाला है। आगे अगर हम यहाँ पर देखें तो देखो, मीडिया की रिपोर्ट के अनुसार क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने Yes bank के टायर टू बॉन्ड्स और इंफ्रास्ट्रक्चर बॉन्ड्स के लिए जो लॉन्ग टर्म की रेटिंग है उसको अपग्रेड कर दिया है। क्रिसिल ने Yes bank की इस रेटिंग को ए पॉजिटिव से बढ़ाकर ए प्लस स्टेबल कर दिया है। अगर और ज्यादा बेटर होगा तो A positive, A plus positive हो जाएगा। इसके साथ ही रेटिंग एजेंसी क्रिसिल ने बैंक के सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट पर शॉर्ट टर्म रेटिंग को भी ए वन पॉजिटिव दे दिया है, यानी कि एक टाइप से हाईएस्ट रेटिंग आपको यहाँ पर मिलते हुए नजर आ रही है। ठीक है, तो जब क्रिसिल जैसी रेटिंग एजेंसी इतना भरोसा दिखा रही है Yes bank के डेट इंस्ट्रूमेंट्स पर और उनकी रेटिंग को इंप्रूव कर रही है, अब इससे फायदा क्या होगा वो मैं आपको समझा देता हूँ। ये तो आपको सबने बता दिया होगा कि रेटिंग इंप्रूव हो गई, इसका फायदा क्या होगा। जिस कंपनी के जो डेट इंस्ट्रूमेंट के आ, जो यहाँ पर होते हैं उनकी रेटिंग का फायदा ये होता है कि जब भी मार्केट में आप फंड रेजिंग करने जाओगे इस डेट इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू, ठीक है, तो आपको दिक्कत नहीं होगी, आपको बहुत ज्यादा इजीली पैसा मिल जाएगा। अगर आपके डेट इंस्ट्रूमेंट्स की रेटिंग नेगेटिव है या फिर कंपैरेटिवली बहुत ज़्यादा लो है तो फिर आपको फंड रेजिंग करने में, पैसा उठाने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होने वाली है। और अगर उस पर पैसा मिल भी जाता है तो फिर आपको जो इंटरेस्ट है वो बहुत ज़्यादा हायर पे करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें फ़ायदे कराती हैं अगर रेटिंग धीरे धीरे करके ही सही लेकिन इम्प्रूव होती है तो। अब जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर रिटर्न प्रोफाइल इसकी समझाई थी कि पिछले एक साल में तो लगभग 45 परसेंट के रिटर्न्स बने हैं, लेकिन हाँ पिछले शॉर्ट टर्म के हिसाब से अगर आप यहाँ पर Yes bank में देखते हो तो रिटर्न्स उतने ज़्यादा खास नहीं बन पा रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ टेक्निकल्स के बारे में भी बात करी गई है। सबसे पहले इसका जो आरएसआई है वो है 50, यानी कि ना ओवरबॉट ना ओवरसोल्ड, ठीक है, न्यूट्रल आपको देखने को मिल रहा है। ओवर सोल्ड में चला जाएगा तो फिर गिरावट के चांसेस हैं, और ज़्यादा मतलब कि उतना ज़्यादा माहौल पॉजिटिव नहीं होता है। ओवर बॉट जब हो जाता है तो ये लगता है कि एक करेक्शन आ जाएगा। अब यहाँ पर शेयर जो है अपने five days, ten days, twenty, fifty और टू हंड्रेड डेज के मूविंग एवरेज से ऊपर के लेवल पर है। केवल एक ही सिनेरियो ऐसे है जहां से अपने मूविंग एवरेज से नीचे है, वो है थर्टी डेज का।
ठीक है, तो यहाँ भी पॉजिटिव माहौल है, यानी कि देखो टेक्निकल्स इसके पॉजिटिव, सेंटीमेंट्स इसके पॉजिटिव, फंडामेंटल्स इसके पॉजिटिव चल रहे हैं। तीन चीजें बेटर हो गई हैं और एक शेयर को ऊपर ले जाने में तीनों का ही बहुत बड़ा रोल होता है। तो मेरे ख्याल से चाहे कितना भी टाइम लगे लेकिन मोमेंटम अपसाइड में आने ही वाला है। अब जैसे कि मैंने यहाँ पे बात करी फंडामेंटल्स की और यहाँ पर रिपोर्ट में भी बात आ गई। अब ये हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इसके क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। अब यहाँ पर आने वाले टाइम में क्या कुछ हो सकता है, देखो Yes bank की जो परिस्थितियां हैं उनको लेकर रेटिंग एजेंसीज ने कहा कि इस बैंक ने अपनी कारोबारी मॉडल में काफी बड़ा बदलाव किया है। रिटेल और अगर आप देखते हो तो शॉर्ट और मीडियम टर्म यानी कि एसएमई जो है उनको दिए जाने वाले लोन नेट एडवांसेस का करीब 60% है। कॉर्पोरेट लोन भी यहाँ पर बैंक छोटी साइज के एक्सपोजर पर फोकस कर रहा है। वर्किंग कैपिटल लोन्स का अनुपात ज़्यादा है और बेहतर रेटिंग वाले कॉर्पोरेट्स को भी यह बैंक लोन जारी कर रहा है। यानी कि जहां स्टार्टिंग में Yes bank जो है वो कॉर्पोरेट लोन्स पर फोकस करता था, बड़े-बड़े लोन्स पर फोकस करता था और वही इसकी सबसे बड़ी दिक्कत बन गई। अब वो इंटेंशनली किया गया था वो तो बात अलग है, लेकिन उसको पूरी तरीके से बदल के रिटेल और एसएमई पर फोकस अब ज़्यादा है, जिसकी वजह से चांसेस ऑफ एनपीए बहुत कम है और यहाँ सर आ, मामला भी पॉजिटिव साइड में जाते हुए नजर आ रहा है। तो मेरे ख्याल से इस रिपोर्ट में सारे पहलुओं को कवर किया गया, सारी चीज़ों को यहाँ पर आपके सामने रखा गया, जो भी पॉजिटिव जो भी नेगेटिव सारी चीज़ों के आपके सामने रखा गया। और इन सारी चीज़ों को अगर आप कंसीडर करते हो तो चांसेस जो हैं वो पॉजिटिव साइड डायरेक्शन के ही बनते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, तो ये हो गई बात यहाँ पर ओवरऑल Yes bank पर। I hope आपको कवरेज अच्छी लगी होगी, अच्छी लगी है तो एक लाइक जरूर करिएगा और चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।